दी। अब हम जाते हैं क्वेश्चंस पे, कुछ क्वेश्चंस को ट्राई करते हैं और उसके बाद देखते हैं, क्योंकि सिचुएशन कोई भी नई टाइप की आ सकती है। ऑल्दो उसके पास इतना टाइम नहीं है कि वो इतने टेक्निकल जाए कि सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट कैलकुलेशन पे बनाए क्वेश्चन, लेकिन हम लोगों ने फिर भी चीज़ें हैंडल कर ली हैं। आए क्वेश्चन पे आते हैं बेटे, आ जाओ। तो ये क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए थे, क्वेश्चन नंबर चार तक हम लोगों ने कर लिया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं इंटरेस्ट कैलकुलेशन का। Are took a loan of rupees six lakh, कितने का लोन लिया साहब ने? सिक्स लाख का लोन लिया है, बारह परसेंट। वाह शुक्र है, ऐसी ऐसी फिगर आ जाए ना तो शुक्र है, कैलकुलेशन ईजी हो जाती है, फटाफट हो जाती है। ऑन एक बारह दो हज़ार अट्ठारह, देखो अब मैंने सारी कैलकुलेशन एक चार दो हज़ार अट्ठारह से समझाई है, तो अब दिमाग मत खराब कर लेना सर एक चार दो हज़ार अट्ठारह नहीं आया, ठीक है ना। तुम्हारे तुम्हारे नैन चक्षु जो है ना ये ये ढूंढ रहे होंगे एक चार दो हज़ार अट्ठारह और इसको भी एक चार दो हज़ार अट्ठारह ही पढ़ लोगे नलायक हो। तो इसीलिए इस चीज़ को ध्यान से कि ये एक चार दो हज़ार अट्ठारह नहीं, ये एक बारह दो हज़ार अट्ठारह दे रखी है, ठीक। चलें जी वापस आए। He took additional loan of rupees five lakh. Oh sir ऐसा तो क्वेश्चन कराया ही नहीं, जब भी तो मैंने कहा था नई नई सिचुएशन आती रहेंगी। At the rate of ten percent, वो दस परसेंट पे लिया, my gods. On one four two thousand nineteen, the construction of the house completed on fifteen nine two thousand twenty, compute the deduction allowable on account of interest interest for the previous year twenty one twenty two, assuming nothing has been repaid on account of loan. बेटे I am not sure कि यहाँ पे जो आंसर है वो ठीक होगा, इसीलिए मैं आपके साथ कैलकुलेशंस कर लेता हूँ। देखो जो भी इसमें लिखा है, जहाँ पे भी डेट्स ज़्यादा आने लगे ना और डेट्स के हिसाब से कैलकुलेशन करनी हो, हमेशा याद रखिएगा टाइमलाइन मत आइएगा। टाइमलाइन आपके क्वेश्चन को, डेट वाले क्वेश्चन को बहुत ईजी कर देती है। आइएगा, मैं अकाउंट्स में तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी कराता हूँ, क्योंकि मैं फाउंडेशन लेवल पे जब अकाउंट लेता हूँ तो यही सारी चीज़ें बट बड़ी दिक्कत देती हैं बच्चे को, और वो जब आप होते भी छोटे बच्चे हैं नालायक से, ये बात कोई फाउंडेशन वाला ना सुन ले, सुन लेगा तो कहेगा वहाँ पे सर हमें आप नालायक बोल देते हो। बीस उन्नीस अट्ठारह, ठीक है। तो बेटे इसने छः लाख रुपए का लोन लिया है एक बारह दो हज़ार अट्ठारह, एक बारह दो हज़ार अट्ठारह का आएंगी। देखो टाइम लाइन में बहुत ज़रा ध्यान से चलना, एक बारह दो हज़ार अट्ठारह, एक बारह दो हज़ार, ये क्या है एक चार दो हज़ार अट्ठारह, ये क्या है इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस, ये क्या है इकतीस तीन दो हज़ार बीस, ये क्या है इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस और ये क्या है इकतीस तीन दो हज़ार बाईस। अब एक चार एक बारह दो हज़ार अट्ठारह आएगी यहाँ पे बेटे, ठीक है। तो इसने छः लाख रुपए का लोन लिया है at the rate of twelve percent, कब? एक बारह दो हज़ार अट्ठारह को लिया है, ठीक। आगे he took additional loan of rupees five lakh at the rate of ten percent on one four two thousand nineteen. One four two thousand nineteen मतलब इस डेट पे इसने पाँच लाख रुपए का और लोन लिया, ऋण लिया at the rate of ten percent, ठीक है।
अब the construction of the house completed on 15/9/2020, 15/9/2020, 15/9/2020 ढूंढो बेटे कहाँ पे पड़ेगा, 15/9/2020 यहाँ पे पड़ेगा, ठीक है। तो 15/9/2020 को कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गई है इसकी, ठीक है, कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गई है। अब जिस साल में कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होती है बेटे उससे पहले का हमारा प्री होता है, तो मेरा प्री, मेरा प्री कंस्ट्रक्शन ये वाला हो गया, और लोन कुछ भी रीपे नहीं किया है, क्वेश्चन में क्लियरली गिवन है, क्वेश्चन में क्लियरली गिवन है, assuming that nothing has been paid. क्या यार बड़ी दिक्कत वाला काम हो जाता है कई बार। अरे यार, तो इसने क्लियरली कह रखा है यहाँ पे, has nothing has been repaid on account of loan, on account of such loan, ठीक है। तो लोन तो उसने कुछ पे किया ही नहीं है, तो अभी यहाँ का पोस्ट रहा होगा, ये भी पोस्ट रहा होगा जो कि इस साल में क्लेम कर लिया होगा, और ये भी पोस्ट रहा होगा। तो मेरे को तो केवल ये अपने वाला पोस्ट देखना, मेरे को पोस्ट तो क्योंकि पीछे वाला पोस्ट जो है, ये वाला जो पोस्ट कंस्ट्रक्शन का है वो तो क्लेम हो चुका होगा, ठीक है। तो मेरे को यहाँ की एक इंस्टॉलमेंट मिल जाएगी क्योंकि एक यहाँ पे क्लेम हुई होगी, एक मैं क्लेम कर लूंगा, ठीक है ना। तो प्री निकालना है पहले तो, तो पहले मैं प्री कंस्ट्रक्शन की बात कर लेता हूँ। Pre construction interest, pre construction interest के लिए pre construction period, pre construction period हो गया 1/4/2018 से लेकर बेटे 31/3/2020 तक का। अब कितना कितना निकलेगा, 1/12 को लोन लिया था, 1/12 को लोन लिया था 6 लाख रुपए का, तो 6 लाख इंटू बारह परसेंट इंटू इंटू बारह मतलब दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, 4 महीने का, ठीक है। तो ये हो गया 4 महीने का। उसके बाद प्लस, क्योंकि मैंने 5 लाख रुपए का और लोन ले लिया है तो मैं 6 लाख और 5 लाख पे अलग अलग क्या निकालूं, अच्छा निकालना पड़ेगा क्योंकि वो भी बारह पर, वो बारह परसेंट पे, वो दस परसेंट पे, ठीक है। तो मैं ऐसा करता हूँ, ये तो निकाल देता हूँ 4 महीने यहाँ के और चार, इसके लिए 4 महीने यहाँ के और 12 महीने यहाँ के, तो 16/12 कर देता हूँ, ठीक है। प्लस 5 लाख रुपए का और लोन लिया, 5 लाख रुपए का और लोन लिया, वो लिया 10 टका ब्याज पे और वो हो गया 12, ठीक है ना, वो हो गया पूरे साल का, तो वो 1 ईयर का निकालना है, ठीक है। तो ये निकाल लिया, ये निकाल लिया, जरा निकाल के देखें, बारह छिक बहत्तर, ये तो यहाँ से कट गया और ये आ गया 1,60,000 रुपये आना चाहिए, नहीं अलग आएगा, मैं कुछ गलत ही कर रहा हूँ, ठीक है ना। सोलह छिक छियानवे होता है, तो बेटे ये आ गया आपका one lakh forty six thousand. One lakh forty six thousand divided by five, आप एक इंस्टॉलमेंट क्लेम करेंगे। One lakh forty six thousand divided by five, ये आ गया है, ये आ गया twenty nine thousand two hundred rupees, ठीक है। उसके बाद आता है हम लोगों को अब पोस्ट कंस्ट्रक्शन। पोस्ट कंस्ट्रक्शन तो पोस्ट कंस्ट्रक्शन पूरे साल का छः लाख रुपए इंटू बारह परसेंट, बारह छः बहत्तर, सेवेंटी टू थाउजेंड हो गया। और पाँच लाख इंटू दस टका ब्याज पे वो हो गया पचास हज़ार रुपये, तो ये आ गया सात पाँच बारह, एक लाख बाईस हज़ार रुपये। तो बेटे जो मैं क्लेम करूँगा प्री की एक instalment twenty nine thousand two hundred plus post की एक इंस्टॉलमेंट जो कि होगी वन ट्वेंटी टू थाउजेंड की, टू हंड्रेड ये आ गया, कॉमा ग्यारह एक पाँच और वन, एक लाख इक्यावन हज़ार दो सौ रुपये, ठीक है। तो आंसर देखें क्या दे रखा है। अरे वाह भाई, मेरा तो आंसर भी ठीक आया, तो इसका मतलब मैंने आंसर ठीक डाल रखे हैं, तो मेरा आंसर ठीक है आपके साथ, ठीक। आइएगा, अब मैं एक आगे की बात बताता हूँ और कुछ आपको समझाता हूँ। बेटे बहुत ध्यान से सुनना, ऑल्दो ये बात मैं आपके साथ रिपीट करने वाला हूँ जब मैं डिडक्शन का चैप्टर पढ़ रहा हूँ। बहुत सारी डिडक्शन है, एट्टी सी से लेकर एट्टी यू तक की डिडक्शन है जो पांचों हेड को कैलकुलेट करने के बाद आती है। तो वो डिडक्शन जब हम पढ़ रहे होंगे बेटे, उन डिडक्शंस में ध्यान से सुनना, एक काफ़ी अच्छी डिडक्शन है जिसका नाम है एट्टी सी, जो काफ़ी पॉपुलरली यूज होने वाली है। ये सभी इंडिविजुअल्स को मिल जाती है, इंडिविजुअल को भी मिलती है और एच यू एफ को भी मिलती है। और हर इंडिविजुअल इवन बिजनेस भी कर रहा हो वो इंडिविजुअल भी इस डिडक्शन को ले सकता है, क्योंकि यहाँ पे कुछ इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर, इन्वेस्टमेंट करने के ऊपर आपको डिडक्शन मिलती है, कुछ पेमेंट करने के ऊपर आपको डिडक्शन मिलती है, ठीक है। यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली तेरह चौदह पॉइंट दे रखे हैं जो कि हम बाद में पढ़ेंगे। उनमें से एक पॉइंट जरा ध्यान से सुनिएगा, उनमें से एक पॉइंट जरा ध्यान से सुनिएगा, मैं क्या कहना हूँ। जब आप लोन लेते हैं बेटे, आपको ईएमआई का चार्ट मिलता है। मैंने कहा वहां पे ईएमआई, जैसे आपकी पचास हजार रुपए की ईएमआई बनी, तो एक दो तीन करते करते अगर आपने बीस साल के लिए लोन लिया तो एक सौ बीस, बारह दूनी, मैं गलत कर दिया, दो सौ चालीस, मैंने शायद पहले भी एक सौ बीस लिख दिया था, तो दो सौ चालीस आपकी इंस्टॉलमेंट बनी, बारह दूनी चौबीस, हम्म, दो सौ चालीस आपकी इंस्टॉलमेंट बनी। तो यहाँ पे प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट अमाउंट, ये पूरा का पूरा चार्ट आपको मिला हुआ होता है। बेटे ये इंटरेस्ट का अमाउंट तो आपके पास आ गया, और इसकी डिडक्शन कैसे कैलकुलेट करनी है वो भी हम लोगों ने सीख ली। सेल्फ ऑक्यूपाइड घर है तो मैक्सिमम दो लाख रुपए की मिल जाएगी, और अगर, अ, let out है तो जितना भी इंटरेस्ट पे किया उसकी डिडक्शन मिल जाएगी। बेटे एट्टी सी सेक्शन में एक बात बोल रखी है, जो आपने घर लिया और वो लोन लेके अगर बनाया है तो उसमें जो प्रिंसिपल रीपेमेंट है, प्रिंसिपल रीपेमेंट कर रहे हो आप, हम आपको उसकी भी डिडक्शन दे देंगे। इतनी अच्छी हमारी गवर्नमेंट, इंटरेस्ट की डिडक्शन तो House Property के चैप्टर में दे दी, और जब आपके पाँचों हेड की इनकम निकल के आ जाएगी, ग्रॉस टोटल इनकम, नीचे आपको 80C की डिडक्शन देंगे और वहाँ पे प्रिंसिपल जो लोन रीपे कर रहे हो उसमें जो प्रिंसिपल एलिमेंट है उसकी भी हम आपको डिडक्शन दे देंगे 1,50,000 रुपए तक की। कितने की? 1,50,000 रुपए तक की। तो ये पॉइंट वहाँ पे बाद में डिटेल में पढ़ना है। सर आपने क्यों पढ़ा दिया? बेटे एक क्वेश्चन करा रहा हूँ जो कि एग्जाम में आया था, तो वहाँ पे 80C की बात पूछ रखी, इसलिए आपको बता रहा हूँ। आए क्वेश्चन देखते हैं एक बार। आईपीसीसी मई 2018 का क्वेश्चन है, 6 नंबर के लिए, और इतना बेकार क्वेश्चन, चलो पढ़ लेते हैं। ये borrowed a sum of rupees 30 lakh from National Housing Bank toward the purchase of flat. अच्छा, परचेज करने के लिए। The loan was disbursed directly to the flat promoter by the bank. मतलब डायरेक्टली जिसने, जिस कंपनी से उन्होंने के ने, अ, फ्लैट खरीदा था वहाँ से उन्होंने डायरेक्टली उनको दे दिया। Though the construction was completed in May 22, May 22, अब आ जाओ क्योंकि अब हमारी बातें शुरू हो गई हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये? क्वेश्चन नंबर 6, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6, ठीक है। आए टाइमलाइन पे आ जाए फटाफट, पता नहीं कहाँ तक की बातें दे रखी हूँ तो मैंने बना लिया। Though the construction was completed in May 22, अब बेटे मई 22 इस टाइमलाइन में कहाँ पे आएगा? मेरा प्रीवियस ईयर ध्यान से समझ लेना, मेरा प्रीवियस ईयर ये है बस, और जरूरी नहीं है क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन मेरे प्रीवियस ईयर की दी हो, मेरे प्रीवियस ईयर से पहले वाले प्रीवियस ईयर की भी दे सकते हैं और आगे वाले प्रीवियस ईयर की भी दे सकता है, मतलब आगे आने वाले साल की भी दे सकता है। तो आप इंफॉर्मेशन को ध्यान से पढ़ें, आप ये ना सोचें कि क्वेश्चन गलत है, आप अपनी तरफ से क्वेश्चन के हिसाब से आंसर कर दीजिएगा, वैसे आपने आंसर करना है। तो वो कह रहा है मई 22 में, मई 22 जो कि मेरा प्रीवियस ईयर भी नहीं बनता, उसमें कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुई है। ओके ठीक है, आपकी बात सुन लेते हैं। नेक्स्ट आगे बताओ। Repayment toward the principal and the interest has been made during the year ended 31st March 2022। जो ये वाला साल है, ये वाला साल है ईयर एंडेड, ईयर एंडेड यहाँ पे, अबे क्या हो गया भाई, ईयर एंडेड यहाँ पे 31 मार्च 22, यहाँ पे हम लोगों ने लोन और इंटरेस्ट सारा रीपे कर दिया है। अच्छा, in the light of the provision of the income tax act, income tax के एक्ट के प्रोविजंस पे लाइट मारो, टॉर्च मारो और बताओ whether K can claim deduction under section अंडर सेक्शन क्या, अंडर सेक्शन 24 होना चाहिए। Under section 24 in respect of the interest for the assessment year 20, assessment year 22-23. Whether deduction can be claimed under section 80C for the above assessment year even though the construction was completed only after the closure of the year. वो क्या कह रहा है? कह रहा है बेटे आपने सारा का सारा पेमेंट कर दी है, सब कुछ हो गया है, ठीक है, क्या आप असेसमेंट ईयर 22-23 में इंटरेस्ट की डिडक्शन ले सकते हैं? उसके बाद कह रहा है क्या 80C में आप प्रिंसिपल अमाउंट की डिडक्शन ले सकते हैं? बेटे आपकी प्रॉपर्टी, क्वेश्चन देखो ना, आपकी प्रॉपर्टी ही एग्जिस्टेंस में कब आई है? आपकी प्रॉपर्टी एग्जिस्टेंस में आई है प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर 22, 22, 23 में। तो जब प्रीवियस ईयर 22, 23 में ही प्रॉपर्टी एग्जिस्टेंस में आई है तो, तो कोई बात ही नहीं बनी ना, ना तो यहाँ पे प्रॉपर्टी की कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुई है, आपने सिर्फ लोन रीपे किया। जब प्रॉपर्टी एग्जिस्टेंस में आएगी जब ही आप इंटरेस्ट की डिडक्शन ले पाओगे और जब ही आप प्रिंसिपल रीपेमेंट की डिडक्शन ले पाओगे, क्योंकि अभी तक तो वो House Property नहीं थी। तो इसका आंसर कितना टुच्चा सा है सर, क्योंकि असेसमेंट ईयर 22-23, प्रीवियस ईयर 21-22 में कंस्ट्रक्शन कंप्लीट नहीं हुई है, hence house property is not come into the existence and we cannot claim deduction under section 24 and we cannot claim, uh, deduction under section 22. समझ में आती है बात? ठीक, आंसर देख लो। <coughs> No, no deduction as the construction of the house is not completed in previous year 21-22. समझ में आती है बात? क्लियर? डन है सर। ठीक, चलें आगे। ओके, ये क्वेश्चन एक बार आप ट्राई कीजिएगा, होमवर्क में ट्राई कीजिएगा, ना होए तो आपको पता ही है कि कैसे आपने पूछना है। <coughs> अब एक फुल फ्लेज क्वेश्चन के पर्पज से मैंने ये क्वेश्चन खुद फ्रेम कर रखा है, ठीक है। इसमें 1 2 3 4 5 पार्ट बता रखे हैं। 5 में से 3 पार्ट आप कर लेना, 2 पार्ट मैं आपको करा देता हूँ, और 2 पार्ट अच्छे वाले करा देता हूँ, ईजी वाले नहीं कराऊंगा, जिससे कि आपको लगे सर खुद ने तो ईजी वाले कर लिए, हमें तो मुश्किल वाले दे दिए। एक मैं आपको ये वाला पार्ट कराऊंगा, ये CMA Inter के एग्जाम में कभी आया था बेटे, ठीक है। तो CMA वाले स्टूडेंट्स कहें कि हमारे ऊपर ध्यान नहीं दे रहे, बेटे मैं सारे स्कैनर्स देखते हुए इलस्ट्रेशंस वगैरह क्वेश्चंस वगैरह बनाता हूँ, तो इस वजह से आप इस बात के लिए बेफिक्र रहें। आइए एक मैं आपको कराता हूँ ये वाला पार्ट, ठीक है, 2 पार्ट मेरे, बाकी 3 पार्ट आपके। Mister X provide the following information related to the previous year 21-22 and 21, sorry, 2021 and 21-22. Annual rent दे रखा है, मतलब जो एक्चुअल रेंट आया है, ये एनुअल रेंट मतलब एक्चुअल रेंट बेटे, ये एक्चुअल रेंट है।
ठीक। म्युनिसिपल वैल्यू दे रखी है, फेयर रेंट दे रखा है, स्टैंडर्ड रेंट दे रखा है। देखो मैंने गड़बड़ की है इस क्वेश्चन में, क्योंकि आपके दिमाग में चल क्या चल रहा होता है, एमवी और F R whichever is higher, फिर स्टैंडर्ड रेंट, फिर एक्चुअल रेंट। मैंने इस बार एक्चुअल रेंट मतलब एनुअल रेंट पहले कर दिया, ठीक है। और पर मंथ में दे रखी है सारी चीजें, तो आपको डिवाइड बाय ट्वेल्व भी नहीं करना, इंटू ट्वेल्व भी नहीं करना किसी को। Loan taken on this property rupees ten lakh at twelve percent, कब लिया भाई? वाह। Construction started and loan taken दे रखा है यहाँ पे, कंस्ट्रक्शन कंप्लीटेड ऑन दे रखा है, लोन रीपेड दे रखा है और आंसर दे रखे हैं। डन है सर। ये आंसर बेटे देखते हैं, ये इंटरेस्ट का आंसर दे रखा है या फुल फ्लेज आंसर दे रखा है। तो हमें दो साल की calculate the income from house property for assessment year twenty one twenty two and assessment year twenty two twenty three. आए जरा ध्यान दें, क्वेश्चन करना शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हम लोगों ने कर लिया और हम क्वेश्चन नंबर एट की तरफ जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एट जिसमें हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर एट जो हम लोगों ने अटेम्प्ट करना है, असेसमेंट ईयर ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू के लिए अटेम्प्ट करना है, ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू के लिए अटेम्प्ट करना है और असेसमेंट ईयर ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री के लिए अटेम्प्ट करना है। सर आपकी लाइन तो बड़ी अच्छी अच्छी सीधी सीधी आ रही है। हाँ बेटे, पता नहीं आप लोगों की करामात है जो मेरी लाइन सीधी सीधी आ रही है। Gross annual value minus municipal taxes paid, ये आएगी हमारी एन ए वी, ठीक है। उसके बाद minus thirty percent deduction under section twenty four, thirty percent of N A V, और उसके बाद इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल, ठीक है ना। प्री कंस्ट्रक्शन कितना क्लेम करेंगे आप और पोस्ट कंस्ट्रक्शन कितना क्लेम करेंगे, बस ये फॉर्मेट हो गया। और उसके बाद मेरा इनकम फ्रॉम House Property आ जाएगा। डन। तो जीएवी निकालने के लिए तो हमारे वर्किंग नोट वन रहेगा, जो कि आप वर्किंग नोट बना लेना। अब मैं वर्किंग नोट वगैरह नहीं बना रहा, आप कर सकते हो। एमवी और F R whichever is higher, तो अट्ठारह हज़ार आई, अट्ठारह हज़ार और standard rent whichever is lower, तो अट्ठारह हज़ार आई, अट्ठारह हज़ार और पच्चीस हज़ार विच एवर इज हायर, तो पच्चीस हज़ार आई। तो पच्चीस हज़ार इंटू बारह, पच्चीस हज़ार इंटू बारह, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस, हाँ पच्चीस, ठीक है, ढाई लाख तीन लाख हो गए, ठीक है। तो ये आ गया मेरा तीन लाख। दोनों साल में सेम है तो दोनों साल में मैंने सेम लिख दिया। म्युनिसिपल टैक्सेस पेड वगैरह मेरे को दे नहीं रखा, ठीक है। तो एन ए वी आ गई है मेरी तीन लाख रुपए, ठीक है, तीन लाख रुपए, और माइनस फिर नब्बे हज़ार रुपये नब्बे हज़ार रुपये, और उसके बाद इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल, और इंटरेस्ट का ही काम करना है हम लोगों ने। और मैं ये सेक, अ, थर्ड लास्ट पार्ट, ये वाला पार्ट आपको बता रहा हूँ और ये वाला पार्ट बता रहा हूँ। तो पहला वाला पार्ट मैं लेता हूँ, आए 21, 22, 20, 19, 18, ओहो इसमें तो और ज़्यादा है, 17, चलें कोई दिक्कत नहीं। तो कहता है कि 1/4/2017 को हम लोगों ने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की प्लस लोन लिया। कितना लोन लिया? 10 लाख रुपीज़ लिया एट द रेट ऑफ 12%, यही है ना बेटे? हम्म, ठीक। अब आगे क्या कह रहा है कि हम लोगों ने कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कर लिया 15/5/2021 को, तो 15/5/2021 को कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कर लिया हम लोगों ने, ठीक। और लोन कब रीपे किया है बेटे? लोन रीपे कर दिया है हम लोगों ने, फिर पागल हो गया ये, 15/6/2021 को। आप लोगों को दिख रहा है ना, मैं इसको टिक नहीं कर पा रहा हूँ, पागल, ठीक है। 15/6/2021 को, तो 15/6/2021 लोन रीपेड। तो अगेन मेरा ये सारा का सारा प्री कंस्ट्रक्शन हो गया और उसके बाद पोस्ट कंस्ट्रक्शन मेरा ये पार्ट रहा, बस इतना छोटू सा पार्ट, ठीक है। बस अब तो काम हो गया, अब तो काम हो गया। प्री कंस्ट्रक्शन इंटरेस्ट, तो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड जो कि है 1/4/2017 से लेकर 31 मार्च 2021 तक, जो कि है 10 लाख इंटू बारह परसेंट इंटू एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, बारह चौक अड़तालीस, चार लाख अस्सी हज़ार रुपये, ठीक है, डिवाइडेड बाय 5 जो कि हो गया 96,000 रुपीज़ मेरे को हर साल क्लेम करने। नेक्स्ट, तो पहली इंस्टॉलमेंट मेरे साल में पड़ रही है। Next post construction, post construction interest, तो पोस्ट कंस्ट्रक्शन इंटरेस्ट, अच्छा मैंने अपने वाले साल के लिए निकाल दिया, उसका तो किया ही नहीं कुछ, अभी करते हैं। हम्म, पोस्ट कंस्ट्रक्शन इंटरेस्ट मैंने post construction period, post construction period, तो पोस्ट कंस्ट्रक्शन पीरियड कितना हो गया मेरा 1/4/2021 से लेकर 15 जून 2021 तक, जो कि हुआ 10 लाख इंटू हाँ लोन रीपे कर दिया ना हम लोगों ने पंद्रह छः दो हज़ार इक्कीस तक, बारह परसेंट। नहीं बेटे यहाँ पे कोई क्वेश्चन पूछ रहा था, अप्रैल मई जून ढाई महीने हो गए ना, two point five divided by twelve, ये हो गया बेटे पच्चीस हज़ार रुपये, ठीक है ना। तो ये पच्चीस हज़ार रुपये क्लेम करेंगे और ये छियानवे हज़ार रुपये क्लेम करेंगे इस साल में, जो मेरा प्रीवियस ईयर 21-22 है, that is assessment year 22-23। ग्यारह एक ग्यारह बारह, एक लाख इक्कीस हज़ार रुपये बेटे हम क्लेम करेंगे इस साल में, 96 और 25, तो यहाँ पे 96,000 क्लेम करेंगे और 25,000 यहाँ पे क्लेम करेंगे। सर पिछले वाले साल के लिए क्या क्लेम करोगे? बेटे वहाँ पे तो कंस्ट्रक्शन ही नहीं कंप्लीट हुई, क्योंकि कंस्ट्रक्शन ही यहाँ पे कंप्लीट हुई है, ये यहाँ पे कंप्लीट हुई है जो हमें दे रखा है पंद्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस, तो इस साल में कुछ क्लेम ही नहीं करेंगे। आंसर हो सकता है गलत हो, तो ज़रा ध्यान दीजिएगा। तो आंसर गलत दे रखा है यहाँ पे 89,000 और वन फोर्टीन, वन फोर्टीन भी दे रखा है, वन फोर्टीन भी नहीं आ रहा और वो 89 भी नहीं आ रहा, वो इसी वजह से आ रहा है क्योंकि यहाँ पे डेट्स की गड़बड़ है थोड़ी सी, ठीक है। तो इस हिसाब से हम लोगों को यहाँ पे आंसर एक बार मेरे से चेक करा लीजिएगा, चेक करा लीजिएगा। कोशिश करूँगा मैं आपको जो नोट्स दूँ इसमें एक बार आंसर क्रॉस वेरीफाई कर लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका आना है वो केवल और केवल इस साल में, तो फिर प्रॉपर्टी के यहाँ पे ना गड़बड़ कर रखी है क्वेश्चन में, ये वाला तो कैलकुलेट ही नहीं होएगा क्योंकि प्रॉपर्टी बन के ही बाद में कंप्लीट हुई है, ठीक। तो यहाँ पे प्रॉपर्टी बन के कंप्लीट हुई है, तो ये, तो ये वाला मैं पूरा का पूरा पार्ट एक बार आपको ठीक करके दूंगा, ठीक। चलो बेटे आगे समझते हैं चीज़ों को, आगे समझते हैं चीज़ों को। अब जरा ध्यान से सुनना, इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल, मैंने आपको हर चीज़ समझा दी है इसमें, अब इसमें कैलकुलेशन का पार्ट कुछ भी नहीं रह गया। बहुत ध्यान से सुनिएगा आप क्या कह रहा हूँ। अगर प्रॉपर्टी आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड है, ऐसा चार्ट शायद आपके नोट्स में भी मिल जाना चाहिए, या प्रॉपर्टी लेट आउट है, मैं कह रहा हूं self occupied for whole year, या फिर आपका कोई भी अदर्स का केस है, मतलब जहां पे जीएवी आपकी आ रही है, ये समझ लीजिएगा। लेट आउट मेरा कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो क्या कहता है जरा ध्यान से सुने, अगर आप चार कंडीशन सेटिस्फाई कर देते हैं जो बताने जा रहा हूं, एक, दो, तीन और चार, चार कंडीशन अगर आप सेटिस्फाई कर देते हैं तो हम आपको मैक्सिमम इंटरेस्ट की डिडक्शन देंगे दो लाख रुपए की।
और अगर चारों में से कोई भी एक कंडीशन रह गई तो मैक्सिमम हम आपको डिडक्शन देंगे तीस हजार रुपये। लेकिन अगर आपकी प्रॉपर्टी किराए पे चढ़ी हुई है और जीएवी आ रही है इन एनी केस, तो आपको फुल अमाउंट की, फुल अमाउंट की इंटरेस्ट की डिडक्शन आपको मिल जाएगी। समझ में आती है बात? अब ध्यान दें, पहला पॉइंट, पहला पॉइंट बहुत ध्यान से, लोन टेकन ऑन और आफ्टर वन फोर नाइनटी नाइन, आपने लोन लिया हो एक चार निन्यानवे को या उसके बाद। दूसरा point, loan taken for construction और purchase of house property. Loan जो आपने लिया है या तो कंस्ट्रक्शन के पर्पज से लिया है, या तो कंस्ट्रक्शन के पर्पज से लिया है, या परचेज के पर्पज से लिया है, और एक चार निन्यानवे को या उसके बाद लिया है। दो कंडीशन हो गई, ठीक है। तीसरी condition, construction must be completed, construction must be completed, ध्यान से, within five years from end of financial year in which loan taken. Sir ये समझ में नहीं आया बेटे, ध्यान से समझो। सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, मेरी थर्ड कंडीशन क्या कह रही है? अगर आपने लोन लिया पंद्रह पांच दो हजार सत्रह को लोन लिया, ठीक है, कंस्ट्रक्शन के पर्पज से लिया या परचेज के पर्पज से लिया, तो उसका एंड, उसका एंड कब है? इकतीस तीन दो हजार अट्ठारह को। उसके एंड से पांच साल, उसके एंड से पांच साल, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, दिख रहा है आपको, और पांच साल, देख लो। ठीक, मैं साइड हो गया, इधर वाली साइड पे हो जाओ सर, लो भाई इधर वाली साइड पे हो गए, इधर भी तो नहीं आ रहा मैम, मैं बाहर निकल जाऊंगा। ठीक, तो आप जो लोन ले रहे हैं जिस साल में, उसके end of the financial year से, उसके end of the financial year से पांच साल तक आपकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जानी चाहिए। बेटे देखो, घर का लोन जो होता है बीस पच्चीस लाख रुपए, तीस लाख का हो सकता है, तो लोन तो लंबा चलता है, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल चल सकता है। वो लोन की रीपेमेंट की बात नहीं कर रहा, वो कह रहा है जिस साल लोन लोगे उसके एंड से, उसके एंड से पांच साल के अंदर अंदर आपकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जानी चाहिए। पांच साल का टाइम दिया है आपको कंस्ट्रक्शन कंप्लीट करने के लिए कि कंस्ट्रक्शन ही कर रहे हो या बैठे हो उस पर, ठीक है ना। तो जो आपका लोन आपने लिया है, loan construction completed within five years from the end of the financial year in which loan taken, ठीक है। और उसके बाद जो लास्ट कंडीशन है बेटे, वो है आपको बैंक सर्टिफिकेट देना है। बैंक सर्टिफिकेट देना है मतलब जिस भी एफआई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वगैरह से आप लोन लेंगे उसका सर्टिफिकेट आपको प्रोवाइड करना है कि इतना इंटरेस्ट आपने दिया। अगर ये चार कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं तो हम आपको मैक्सिमम डिडक्शन दे देंगे सेल्फ ऑक्यूपाइड घर के केस में दो लाख रुपए। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती, कंडीशन सेटिस्फाई ना होने का मतलब भी समझ लो, लोन जो लिया है आपने वो बिफोर वन फोर नाइनटी नाइन नहीं लिया है तो आपकी कंडीशन खराब हो गई। नहीं सर, मैंने लोन तो वन फोर नाइनटी नाइन के बाद ही लिया, मैं तो आज लूंगा लोन, तो कंडीशन तो सेटिस्फाई हो गई। लेकिन लोन ले लिया आपने रिपेयर रेनोवेशन के लिए, किसके लिए ले लिया? रिपेयर या रेनोवेशन के लिए। देन इन दैट केस फिर दोबारा प्रॉब्लम, इन दैट केस फिर दोबारा प्रॉब्लम, क्योंकि आपको लोन तो लेना किस पर्पस के लिए था? कंस्ट्रक्शन के लिए या परचेज के लिए, और आपने किसके लिए ले लिया? रिपेयर रेनोवेशन के लिए, ठीक है। और फिर अगला पॉइंट, आपने रीपे जो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट की, आपने लोन भी लिया वन फोर नाइनटी नाइन के बाद आज लिया, और लोन भी लिया कंस्ट्रक्शन के लिए, लेकिन जो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुई है, कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुई है वो आफ्टर फाइव ईयर्स हुई, ठीक है ना, आफ्टर फाइव ईयर्स, तो उस केस में भी, या फिर आपने अपने फ्रेंड से लोन ले लिया, या फिर आपने अपने फ्रेंड से लोन ले लिया, रिलेटिव से लोन ले लिया, इंटरेस्ट तो उसे भी पे कर रहे हैं, लेकिन अब आपने मेरी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं की, क्योंकि आप बैंक का सर्टिफिकेट नहीं दे पाएंगे, आप फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से जिससे आपने लिया है उस फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का सर्टिफिकेट नहीं दे पाएंगे, क्योंकि आपका दोस्त, आपका रिलेटिव कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन नहीं है। तो अगर आपने लोन लिया फ्रेंड से, आपने लोन लिया वन फोर नाइनटी नाइन या उससे वन फोर नाइनटी नाइन से पहले, या आपने लोन लिया रिपेयर रेनोवेशन के लिए, या फिर आपने लोन लिया तो कंस्ट्रक्शन के पर्पज से वन फोर नाइनटी नाइन के बाद ही लिया, और लिया भी बैंक से, लेकिन जिस साल में लोन लिया था उसके एंड से पांच साल के अंदर अंदर आप कंस्ट्रक्शन कंप्लीट नहीं कर पाए, तो उस केस में आपकी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं मानी जाएंगी। मतलब आपको चारों कंडीशन सेटिस्फाई करनी है, एक भी कंडीशन अगर आपकी सेटिस्फाई नहीं हुई तो मैक्सिमम आपको मैक्सिमम इतने की हम डिडक्शन देंगे।
सेल्फ ऑक्यूपाइड। लेट आउट में कोई दिक्कत नहीं है, मतलब यहाँ पे तो हमने दोस्त से लोन लिया और उसको इंटरेस्ट दे रहे हैं, वन फोर नाइनटी नाइन से पहले लोन लिया, रिपेयर रेनोवेशन के लिए लोन लिया, कोई भी कंडीशन मत मानना, फिर भी हम आपको सारे के सारे इंटरेस्ट के डिडक्शन दे देंगे। क्या करें, ऐसे ही बना वाले, ठीक है। तो आपको शायद ये नोट्स में भी दे रखा होगा, देखो मैंने आपको पॉइंट छुड़वाए थे ना, यहाँ पे देखो ये बारहवां पॉइंट, ये ट्वेल्थ पॉइंट आप पढ़ोगे सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। Where the property is self occupied, both properties की बात कर रहा है, बोथ प्रॉपर्टीज की बात कर रहा है। इंटरेस्ट प्री और पोस्ट, हाँ ये बात बहुत ध्यान से समझने वाली है बेटे। ये जो इंटरेस्ट की लिमिट दे रखी है ये प्री प्लस पोस्ट को मिलाकर आप दो लाख से ज़्यादा नहीं ले सकते, क्योंकि बच्चे बाद में कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। सर आपने तो बताया नहीं था, तो प्री और पोस्ट दोनों को मिलाकर दो लाख या तीस हज़ार से ज़्यादा नहीं हो सकती, ठीक है। उसके बाद if all the given conditions are satisfied then deduction will be amount of interest और rupees two lakh whichever is higher, sorry whichever is lower, I am really very sorry, क्योंकि मैक्सिमम डिडक्शन आपको दो लाख की। तो money is borrowed for construction और acquisition of the house property and money is borrowed on और after one four ninety nine and construction और acquisition of the house property is completed within five years from the end of the financial year in which capital was borrowed and certificate of interest obtained from bank. Next क्या कहता है, where any of the above, uh, above condition is not satisfied then deduction will be the amount of interest or rupees thirty thousand whichever is less. ठीक है ना, डन सर, ये समझ में आ गया हमें। और ये देखो मैंने चार्ट भी बना रखा, अरे वाह, मैं तो कमाल कमाल कर दिया लौंडे ने ना, कमाल किया। चलो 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 चलो, बस ज़्यादा कमाल की बातें नहीं करेंगे, आ जाओ वापस आ जाओ। ओहो हमारे कृष्ण जी रहते हैं भैया वसंत कुंज में, आ जाओ। सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी की बात करते हैं। सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के क्वेश्चन हम लोगों ने ज़्यादा किए नहीं है, तो आ जाओ उस पर आ जाओ। अब ये मेरा पेन नहीं चलेगा, चल जा पेन, चल जा पेन, चलो आप चल क्यों नहीं रहे हो सर, पता नहीं ये क्यों नहीं चल रहा है। चला लिया मैंने पेन, आओ देखो, Krishna has one house property at Vasant Kunj Delhi. Vasant Kunj, हाय हाय <laughs> कुछ नहीं। He stays with his family in this house. He stays with his family in this house. इसका क्या मतलब हुआ बेटे? इसका मतलब हो गया कि प्रॉपर्टी है self occupied. The rent of the similar property in the neighbourhood is fifty-six thousand. Fair rent दे रखा है बेटे। जब उसने कह दिया कि प्रॉपर्टी में वो खुद रह रहा है तो fair rent, standard rent, municipal value, ये सारी बातें मिथ्या हो जाती हैं, क्योंकि जीएवी तो वैसे ही नहीं लानी है, ठीक है ना। तो fair rent in the neighbourhood fifty-six thousand, municipal value twenty-eight thousand, municipal taxes paid five thousand including one thousand for an earlier. बेटे मैंने आपको कहा था जब प्रॉपर्टी सेल्फ ऑक्यूपाइड होती है, जब प्रॉपर्टी सेल्फ ऑक्यूपाइड होती है इन that case जो म्युनिसिपल टैक्सेस पे किए होते हैं उसकी डिडक्शन नहीं मिलती है, क्योंकि वो सेल्फ कंजम्पशन के लिए वहां पे डिडक्शन नहीं मिलती है, जीएवी आ रही हो तो डिडक्शन मिलती है। तो अभी तक जितना मैंने क्वेश्चन पढ़ा उसमें एक लाइन तंत्र की थी, बाकी सारी बातें मिथ्या थी।
The house was constructed on 1/1/99, बहुत पुरानी बनी हुई है मालिक, 22 साल हो गए। With a loan of rupees 20 lakh from HDFC Bank. During the previous year 21-22, the assessee refunded two lakh eighty thousand. अब आपके साल में, क्योंकि प्रॉपर्टी तो 99 में बन के कंप्लीट हो चुकी है, अभी तक उसका लोन चल रहा है, 20-21 साल हो चुके हैं, तो 2,80,000 रुपये असेसी ने रिफंड किए हैं। जिस 2,80,000 रुपए में 2,08,000 as a current year interest, इस साल का ब्याज ब्याज 2,08,000 रुपए का है। Compute the income from house property for assessment year 22-23। तो सिंपल सिंपल अगर मैं बात करूं तो selfoccupiedHouseProperty क्या मेरी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है? पहली कंडीशन 1499 को या उसके बाद लोन लिया हो। बेटे प्रॉपर्टी ही बन के कंप्लीट हो गई है 1199 में, तो लोन तो उससे पहले लिया होगा क्योंकि और कोई इन्फॉर्मेशन तो दे नहीं रखी। देन इन दैट केस मेरी लिमिट रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी 30,000 तक, तो इस केस में मेरे को 30,000 से ज़्यादा की डिडक्शन नहीं मिलेगी। तो ए का आंसर दे रखा है, मतलब जो पहला केस था उसका आंसर दे रखा है 30,000। नेक्स्ट पार्ट पढ़ते हैं। What would be the deduction on account of interest if the loan was taken and construction started on 1/4/2009? कहते हैं क्या क्वेश्चन के आंसर में चेंज आएगा अगर आपने 1/4/2009 को कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया और लोन लिया। तो अब मेरी बात पूरी हो रही है, एचडीएफसी से लोन लिया, बैंक से लोन लिया, 1/4/99 के बाद लोन लिया, कंस्ट्रक्शन के लिए लोन लिया, सारी बातें पूरी हो रही है, तो मेरे को मैक्सिमम 2 लाख रुपए की डिडक्शन मिल जाएगी और इसने 2,08,000 रुपए का इंटरेस्ट पे किया है तो 2 लाख रुपए की डिडक्शन मिल जाएगी। Next, what would be the deduction on account of interest if the loan was taken and construction started on 1/4/2009 and construction completed on completed in December 2017? Sir दिसंबर में इसने कंस्ट्रक्शन भी तो कंप्लीट कर ली। बेटे वो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट करने की बात पता है क्यों कह रहा है? क्या आप 5 साल वाली वो कंडीशन सेटिस्फाई कर पा रहे हो? जरा देखो देखो फटाफट देखो बेटे देखो, टाइमलाइन बनाओ। सर टाइमलाइन तो इसकी बहुत ज़्यादा लंबी बनेगी, बनाने की कोशिश करते हैं। 0 9 10 11 12 13 14 15 16 17, ठीक है। तो मेरे हिसाब से जरा ध्यान दो, यहाँ पे इसने लोन लिया, इसके एंड के 5 साल, इसके एंड के 5 साल तक, तो यहाँ पे एंड हो गया, 1 साल यहाँ पे, 2 साल यहाँ पे, 3 साल यहाँ पे, 4 साल यहाँ पे और 5 साल यहाँ पे, यहाँ तक मतलब 31 मार्च 2015 तक इसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जानी चाहिए थी, जबकि इसकी कंस्ट्रक्शन कब कंप्लीट हुई है? इसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुई है दिसंबर 2017 में। तो ये हमारी एक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा, तो इसको जो डिडक्शन मिलेगी वो केवल और केवल 30,000 की डिडक्शन मिलेगी। आंसर गलत दे रखा, ठीक कर लेना क्योंकि डेट्स में प्रॉब्लम थी। ठीक, उसके बाद ये what would be the deduction on account of interest if the loan was taken and construction started on 1/4/2019 and completed in December 2018, तो उसमें भी 30,000 ही मिलनी है, ठीक है। इस वजह से एक्चुअल में ये क्वेश्चन जो फ्रेम हुआ था वहाँ पे गलती हो गई, यहाँ पे ये 2012 आना था। अगर वहाँ पे लोगे 2012 से तो यहाँ पे एक साल यहाँ पे से एंड तक गिनना होगा, 1 2 3 4 और 5, और उसने विद इन 5 ईयर्स में कर लिया, तो इस वजह से 2 लाख का आंसर दे रखा था। डेट्स की दिक्कत है और कुछ नहीं। कंसेप्ट आपको मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा, ठीक, डन। चलो जी, उसके बाद एक और देखो, आज की क्लास लंबी हो गई है, करीबन करीबन 2 घंटे की होने जा रही है क्लास, लेकिन क्लास एट अ स्ट्रेच देखना जिससे कि आपको चीज़ें समझ में आ जाए, ब्रेक करना हो ब्रेक कर लेना, ठीक। चलो जी, उसके बाद Arvind commence construction of a residential house intended exclusive for his residence, clearly कह रहा है for his residence on 1/11/2020 commence construction, construction start की है 1/11/2020 को। He raised a loan from PNB of 5 lakh at 16% for the purpose of construction on 1/11/2020, same date पे लिया। Finding that there was overrun in the cost of construction, he raised further loan of rupees 18 lakh at the same rate of interest. ठीक है सर। On 1/10/2021, अच्छा ठीक, the assessee has submitted confirming, uh, submitted a certificate confirming the amount of interest. ठीक है, what is the interest allowable under section 2020, uh, sorry, uh, under section 24, assuming that construction was completed on 31/3/2022. बहुत ध्यान से समझने वाली बात है बेटे, एक पॉइंट इसमें और कवर हो रहा है। PE2 क्या है सर? बेटे PE2 जब ओरिजिनली CA इंस्टीट्यूट बना था, ध्यान से सुनिएगा, जब ओरिजिनली CA इंस्टीट्यूट बना था तो फाउंडेशन का एग्जाम होता था, इंटर का एग्जाम होता था, फाइनल का होता था। फिर थोड़े टाइम बाद चेंज हुआ, थोड़े टाइम बाद नहीं, काफ़ी लंबे टाइम बाद चेंज हुआ। इन्होंने फाउंडेशन को किया PE1, इंटर को किया PE2 और फाइनल को फाइनल रहने दिया, ठीक है। उसके बाद आया CPT, IPCC और फाइनल, ठीक है। और अब फिर दोबारा CA फाउंडेशन है, CA इंटर है और CA फाइनल है। तो ये PE2 की कभी की बात दे रखी है, कब की दे रखी है देखो, 2000 की, सन 2000, ठीक है ना। आइए PE2 की बात कर रहे हैं, ठीक। तो इसने हम लोग बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 11 की।
टाइमलाइन बनाएंगे फटाफट। 21, 22, 20 एंड 19, 19 बनाने, 19 20 बनाने की जरूरत नहीं थी, मैंने बना दिया। तो इसने 5 लाख रुपए का लोन लिया 1/11/2020 को। 1/11/2020 कहाँ पर पड़ेगी? यहाँ पे पड़ेगी। 1/11/2020 को इसने लोन लिया। कितने का लोन लिया भाई ने? 5 लाख रुपए का लोन लिया एट द रेट ऑफ 16% पर ईयर। ठीक, उसके बाद इसने 8 लाख रुपए का और लोन लिया एक दो दस दो हज़ार इक्कीस को। 1/10/2021 को 8 लाख रुपए का सेम रेट पे बोल रहा है। कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुई है, बहुत ध्यान से देखने वाला पॉइंट है। 31/3/2022 को, 31/3/2022 को इसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गई है। बेटे मैंने आपको एक बात समझाई थी कि जिस साल में कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होती है, ठीक है, उस साल में, उस साल से पहले वाले साल का प्री कंस्ट्रक्शन माना जाता है और उस साल का और उसके आने वाले सालों का पोस्ट माना जाता है। तो बेटे वो बात मेरी हर जगह एप्लीकेबल होती कि इवन कंस्ट्रक्शन आपकी 31/3/22 को कंप्लीट हुई है। तो इसका मतलब क्या हुआ सर कि ये हम लोगों का प्री कंस्ट्रक्शन है और यहाँ पे अब ये जो इंटरेस्ट गया होगा ये सारा क्या हो जाएगा, पोस्ट कंस्ट्रक्शन। ठीक है, तो बेटे निकालने की कोशिश करते हैं pre construction interest, pre construction period, pre construction की पीरियड हो गया एक ग्यारह दो हज़ार दो हज़ार बीस से लेकर 31 मार्च 2021 तक, जो कि 5 लाख रुपए का लोन लिया है 16% के हिसाब से 11 12 1 2 3 5 महीने का। ठीक है, पोस्ट कंस्ट्रक्शन की बात कर लेता हूँ। पोस्ट कंस्ट्रक्शन, तो पोस्ट कंस्ट्रक्शन इंटरेस्ट अगर मैं निकालूंगा तो पोस्ट कंस्ट्रक्शन पीरियड पूरे साल ही लोन पे चला है क्योंकि लोन रीपे तो कुछ किया ही नहीं है इसने। पोस्ट कंस्ट्रक्शन पीरियड तो 1/4/2021 से लेकर 31 मार्च 2022 तक सारा पोस्ट कंस्ट्रक्शन रहा। लेकिन, लेकिन दिक्कत क्या है कि 1/4/2021 से लेकर 31 मार्च दो हज़ार बाईस की बात करूं तो पाँच लाख रुपए का सोलह परसेंट पे ब्याज पे पूरे साल चला और एक दस दो हज़ार इक्कीस को उसने और एडिशनल लोन लिया जो कि इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक हम लोगों ने पे करना है। आठ लाख रुपए एट द रेट ऑफ सोलह परसेंट, और बेटे ये छः महीने का हुआ, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, ठीक है, छः महीने का हुआ। ये आप निकाल लेंगे, ये तो सोलह पंजे अस्सी दिख रहा है मेरे को क्लियरली, ठीक है, बाकी आप कैलकुलेट कर, हाँ जी ध्यान दीजिएगा। तो ये प्री कंस्ट्रक्शन आया है तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये पूरा प्री कंस्ट्रक्शन। तो मेरे को तो एक इंस्टॉलमेंट क्लेम करनी है जो कि मैं क्लेम करूंगा डिवाइड बाय फाइव करके, वो आ रहा है ट्रिपल सिक्स सेवन, और यहाँ पे सोलह पंजे अस्सी, अस्सी हज़ार रुपये निकाल लिया था और ये आ रहा है चौंसठ हज़ार रुपये, तो एक लाख चवालीस। तो जो टोटल क्लेम करूँगा प्री सिक्स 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 सेवन और पोस्ट क्लेम करूँगा वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड, जो कि बना one lakh fifty thousand six six seven. तो ये मैं टोटल क्लेम करूँगा। आंसर देखते हैं सर, वाह आंसर सही है हम, ठीक। तो ये पार्ट मैंने आपको करा दिया, ये डन है। ये ब्लैक वाले क्वेश्चन अभी नहीं करने, नेक्स्ट टाइम में आपके ग्रीन हो जाएंगे जब करेंगे, ठीक, डन है। तो आज की क्लास यहाँ पे समाप्त करते हैं और बाकी बाद में करेंगे। देखो बेटे, दो छोटे छोटे से टॉपिक और कवर करते हैं और उसके बाद इस क्लास का समापन करते हैं। जब हम लोग कंप्यूटेशन की बात कर रहे थे तो सबसे पहले हम लोगों ने ग्रॉस एनुअल वैल्यू निकालनी, gross annual value minus municipal taxes, और इससे पहले एक चीज और माइनस हो रही है, unrealised rent. Unrealised rent, unrealised rent का क्या मतलब बेटे? जब मेरा घर किराए पे चढ़ा हुआ था, जैसे सपोज करें मेरा घर बीस हजार इंटू बारह महीने के हिसाब से किराए पे चढ़ा हुआ था और दो लाख चालीस हजार रुपए का रेंट आना था, क्योंकि जब हम लोग जीएवी निकालते हैं तो यहाँ पे एक्चुअल रेंट रिसीव्ड और रिसीवेबल मतलब ड्यू बेसिस पे टैक्सेबल होता है। तो अगर मेरा घर बारह महीने के लिए किराए पे चढ़ा हुआ था तो बीस हजार इंटू बारह दो लाख चालीस हजार रुपये हो गया। अब दो लाख चालीस हजार रुपये मेरी इनकम मान ली जाएगी, सपोज करें। अब आ गया मार्च ट्वेंटी, सर ये तो आप पिछले साल में चले गए बेटे, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, सपोज करो मार्च ट्वेंटी वन है या मार्च ट्वेंटी टू है और दोबारा लॉकडाउन लग गया, तो दोबारा लॉकडाउन लग गया तो मेरे टेनेंट ने मेरे को कहा सर मैं अभी रेंट नहीं दे पाऊंगा, बाद में दे दूंगा। मैंने कहा ठीक है भाई बाद में दे दी। अब मेरी इनकम तो पूरी टैक्सेबल हो जाएगी। बाद में क्या हुआ, वो टेनेंट जो है चुपचाप रातों रात भाग गया, कहने लगा सर मैं तो यहाँ पे रह नहीं सकता था और मैं इसीलिए आपको रेंट भी नहीं दे पा रहा हूँ। तो मेरी जीएवी तो निकल गई दो लाख चालीस हजार रुपये पहले, और उसके बाद अनरियलाइज रेंट सपोज करें वो दो महीने का रेंट मेरे को नहीं देके गया तो बीस हजार इंटू दो चालीस हजार रुपये मेरे माइनस हो जाएंगे। तो दो लाख चालीस हजार रुपये पहले मेरे को नॉर्मल तरीके से जीएवी निकालनी है, उसके बाद मेरे को अनरियलाइज रेंट माइनस कर देना।
अब लॉ लिखता है, लॉ में क्या लिखा हुआ है Income Tax Act में, रूल 4 है एक, रूल 4, और रूल 4 कहता है कि ये जो अनरियलाइज रेंट है, अनरियलाइज रेंट जो कि रेंट आपको नहीं मिल पाया, अनरियलाइज रेंट, ये जो अनरियलाइज रेंट है, ये जो अनरियलाइज रेंट है ये हम आपको अलाउ कर देंगे। मतलब जितना भी आपका अनरियलाइज रेंट रहा, 20,000 इंटू 2 महीने का आपको नहीं मिला, जीएवी निकालोगे उसमें से माइनस कर देंगे, लेकिन दो कंडीशन आपको सेटिस्फाई, अ, सॉरी तीन कंडीशन, तीन है या चार है, चार है, देखें कहाँ गया अनरियलाइज रेंट, आजा अनरियलाइज रेंट कहाँ गया भाई, अनरियलाइज रेंट, हम्म, चार कंडीशन है, आपको चार कंडीशन सेटिस्फाई करनी है, 1 2 3 4। बेटे पहली कंडीशन है tenancy must be bonafide, tenancy must be bonafide. बेटे जब आप लोगों ने सीपीटी में लॉ पढ़ना शुरू किया होगा तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में आपको ये शब्द आया होगा बोनाफाइड, और इसका अपोजिट होता है मैलाफाइड। बोनाफाइड क्या होता है? जेन्युइन इंटेंशन, जेन्युइन मतलब क्या, एक्चुअल में जो चीजें हों वो, झूठ मत बोलना हमसे। अब टेनेंसी मस्ट बी जेन्युइन, ये क्या मतलब हुआ सर? कोई टेनेंसी मैलाफाइड फेक क्यों दिखाना चाहेगा? बेटे ऑब्वियस सी बात है, टेनेंसी कोई फेक क्यों दिखाना चाहेगा कि मेरे को रेंट आ रहा है मैं जानबूझ के दिखाऊंगा। हाँ, आपको लगेगा सर कैसी बा-, अजीब बात कर रहे हो, कोई क्यों कहेगा कि मेरे को रेंट आ रहा है जबकि उसको रेंट ना आ रहा हो? बेटे वो इसलिए कहेगा क्योंकि अगर प्रॉपर्टी let out होती है उसमें इंटरेस्ट की सारे अमाउंट की डिडक्शन मिल जाती है। सपोज करो मेरे को रेंट नहीं आता, मेरी प्रॉपर्टी खाली पड़ी हुई है, सेल्फ ऑक्यूपाइड है या कुछ भी है, और मैं जानबूझ के उसको रेंट पे दिखा रहा हूं जिससे कि मेरा इंटरेस्ट है जो 6 लाख रुपए गया है पूरे साल का वो सारा अलाउड हो जाएगा। तो इसीलिए मैं, मेरी टेनेंसी जो है बोनाफाइड होनी चाहिए। सर मैंने ना घर अपना रेंट पे दे रखा है, और वो किसको रेंट पे दे रखा है, मैंने घर रेंट पे दे रखा है, तो मैंने अपना घर रेंट पे दे रखा है किसको, राम को। सर राम को पेश करो, राम कहाँ है? सर प्रभु राम को दे रखा है, वो अयोध्या से भी 14 साल के लिए वनवास गए हुए हैं, जब आएंगे तो मिलवा दूंगा, हाँ जरूर, ठीक है ना। तो टेनेंसी मस्ट बी बोनाफाइड। उसके बाद, उसके बाद क्या दे-, कहता है, एक कंडीशन और देता है, टेनेंट हैज वेकेटेड और steps have been vacated to uh, has been taken to vacate the property. क्या कहना चाह रहा है कि आपने अपनी तरफ से सारे के आ, टेन, जो जि-, जहां पे आप अनरियलाइज रेंट जिस प्रॉपर्टी के लिए क्लेम कर रहे हैं उस केस में वो प्रॉपर्टी वेकेटेड हो या आपने अपनी तरफ से steps taken to vacate the property.
तो आपने अपनी तरफ से सारे स्टेप्स ले लिए हों प्रॉपर्टी को वेकेट करने के। ये स्टेप्स बेटे गलत मत ले लेना, मतलब लीगल स्टेप है यहाँ पे। हाँ मुन्ना भाई एमबीबीएस को बुलाया, चले घर खाली करा दे मेरा, नहीं, ऐसे वाले स्टेप नहीं लेने। स्टेप्स कौन से? लीगल स्टेप्स जो भी आप ले सकते हैं, आपने अपनी तरफ से लीगल स्टेप ले लिए हैं और उसके बाद भी वो जबरदस्ती करके बैठा है तो ठीक है, कोई बात नहीं, हम आपको अनरियलाइज रेंट अलाउ कर देंगे। उसके बाद फोर्थ पॉइंट पहले सुनिएगा, अबे क्या हो गया, फोर्थ पॉइंट पहले सुनिएगा, क्या कहता है, assessee has taken all reasonable steps for the recovery of unpaid rent. आपने अपनी तरफ से स्टेप्स लिए हैं रिकवर करने के, रेंट रिकवर करने के, रेंट रिकवरी करने के आपने अपनी तरफ से सारे स्टेप्स ले लिए हैं, रेंट रिकवर करने के अपनी तरफ से सारे स्टेप ले लिए हैं। मतलब क्या सर, उसने ना मेरे को पीडीसी, पीडीसी बोले तो पोस्ट डेटेड चेक्स उसने मेरे को दे रखे थे और मैंने वो टाइम से बैंक में लगा दिए, तो मान लिया जाएगा I have taken my steps to, uh, realise my rent. लेकिन फिर भी चेक बाउंस हो गए या कुछ है तो मान लिया जाएगा कि हाँ आपने अपनी तरफ से स्टेप लिए थे, हम आपको अनरियलाइज रेंट अलाउ कर देंगे। नेक्स्ट एक पॉइंट और देखिएगा, थर्ड पॉइंट क्या कहता है, third point, defaulting tenant has not occupied any other property of the assessee. Sir ध्यान से सुने, लैंडलॉर्ड है, सेक्शन 4 चल रहा है ना, लैंडलॉर्ड, लैंडलॉर्ड के पास हाउस 1 है और हाउस 2 है, ठीक है, और ये एक टेनेंट है और टेनेंट को हाउस 1 भी किराए पे दिया हुआ है और हाउस 2 भी किराए पे दिया हुआ है, ओनरशिप इसकी है, ठीक है। अब ये बीस हजार रुपये पर मंथ पे चढ़ा हुआ है और ये पच्चीस हजार रुपये पर मंथ पे चढ़ा हुआ है, ठीक है, दोनों प्रॉपर्टी आपने एक ही बंदे को दी हुई है, ठीक है। अब आपके पास हाउस 1 का तो पूरा रेंट आ रहा है लेकिन हाउस 2 का आपके पास रेंट नहीं आ रहा और लॉकडाउन की वजह से आप कह रहे हैं सर अनरियलाइज रेंट हो गया, अनरियलाइज रेंट अलाउ कर दो। तो कहता है कि अगर आपके टेनेंट ने आपकी दो प्रॉपर्टी या दो से ज्यादा प्रॉपर्टी ले रखी है और किसी प्रॉपर्टी का किराया तो वो पूरा टाइम पे दे रहा है और किसी प्रॉपर्टी का नहीं दे रहा, तो जिस प्रॉपर्टी का नहीं दे रहा आप उसका अनरियलाइज रेंट हमसे नहीं अलाउ करवा सकते, क्योंकि आपको ऑलरेडी दूसरी प्रॉपर्टी आपने जो उसे किराए पे दी हुई है उसका तो रेंट आ रहा है ना, इसका मतलब आपका कुछ बीच में समझौता होगा उसका, ठीक है। तो ये चार कंडीशन अगर आपकी सेटिस्फाई होती हैं तो हम आपको अनरियलाइज रेंट अलाउ कर देंगे, अदरवाइज हम आपको अनरियलाइज रेंट अलाउ नहीं करेंगे। डन, ओके। नेक्स्ट, अब एक और टॉपिक पढ़ते हैं और बहुत बढ़िया सा टॉपिक पढ़ते हैं, ठीक है, और इस पे हम लोगों ने क्वेश्चन भी करने हैं। पहले मैं ये टॉपिक पढ़ाऊंगा, ठीक है, क्वेश्चन मैं आज कराऊंगा या नहीं कराऊंगा वो देख लेता हूँ, क्योंकि क्लास आपकी अराउंड हो जाएगी ऑलरेडी, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, बहुत ध्यान से।
एक हमारे मिस्टर नत्थूलाल जी हैं, पुराने रहने वाले हैं गुड़गांव के, मेरे को बार बार नत्थूलाल जी ही याद आते हैं, ठीक है, मूछे होते हैं नत्थूलाल जी जैसे। अब नत्थूलाल जी के पास चार प्रॉपर्टी हैं, हाउस वन, हाउस टू, हाउस थ्री और हाउस फोर। ठीक, हाउस वन, हाउस टू और हाउस थ्री और हाउस फोर। नत्थूलाल जी कहते हैं यहां पे तो मैं रहता हूं। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। कहने लगे यहां पे एक और इंसान रहता है जिसका नाम है मेरी बीवी। मैं कहा नाम ही मेरी बीवी है। कहने लगे आप समझ गए ना, तो यहां पे तो मैं रहता हूं, यहां पे मेरी स्पाउस रहती है, यहां पे मेरा बड़ा बेटा रहता है, बेटे ऐसे होते हैं नालायक से, टेढ़े मेढ़े से, ठीक है, यहां पे मेरा बड़ा बेटा रहता है और यहां पे मेरा छोटा बेटा रहता है। तो मेरी चारों प्रॉपर्टी जो है सेल्फ ऑक्यूपाइड है। मैंने कहा सर क्या बात है, आप तो बहुत ही इंसान है, महान इंसान है, और आप तो बहुत अमीर है क्योंकि चार प्रॉपर्टी है आपके पास। कहने लगे कोई भी अमीर अमीर नहीं हो जी। मैंने कहा क्यों? कहने लगे जी चारों प्रॉपर्टी लोन लेके बना रखी है मैंने और इनका लोन रीपे होता है। मैंने कहा वाह कितने महान हैं आप। ठीक, तो कहने लगे सर मैं इसका लोन दे रहा हूँ तीन लाख रुपए, मतलब इसमें तीन लाख रुपए का इंटरेस्ट है, इसमें इंटरेस्ट है, चारों कंडीशन क्या है, नथुलाल जी पढ़े लिखे थे तो इन्होंने कहा कि सर वो चार, चार सेल्फ ऑक्यूपाइड वाली जो प्रॉपर्टी होती है ना, वो सेल्फ ऑक्यूपाइड वाली प्रॉपर्टी की चारों कंडीशन जो है मैं सेटिस्फाई करता हूँ। तो कहने लगे यहाँ पे मैं पचास हज़ार रुपये इंटरेस्ट देता हूँ, यहाँ पे मैं साठ सत्तर हज़ार रुपये इंटरेस्ट देता हूँ, यहाँ पे मैं एक लाख रुपये का इंटरेस्ट देता हूँ और यहाँ पे मैं तीन लाख रुपये का इंटरेस्ट देता हूँ। तो मेरी ये चार प्रॉपर्टी है और चारों सेल्फ ऑक्यूपाइड है और आपने कहा था कि सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का इंटरेस्ट अलाउड होता है। मैंने कहा हाँ सर मैंने कहा तो था। तो कहने लगे सर मेरा टोटल इंटरेस्ट बना तीन लाख प्लस एक लाख चार लाख, चार लाख प्लस एक लाख बीस हज़ार, पाँच लाख बीस हज़ार रुपये का इंटरेस्ट हो गया। सर दो लाख रुपये तो अलाउ कर ही दोगे आप। मैं बड़ा अचरज में पड़ गया क्योंकि मैं, इन्होंने कहा कि दो लाख रुपए आपने कहा था तो यहाँ पे भी दो लाख से कम है, यहाँ पे भी दो लाख से कम है, यहाँ पे दो लाख से कम है, यहाँ पे दो लाख से ज़्यादा है, तो यहाँ पे दो लाख रुपए हो गए और यहाँ पे आपके हो गए एक लाख एक लाख, तो दो लाख प्लस एक लाख तीन लाख, और यहाँ पे भी कम ही है तीन लाख प्लस एक लाख बीस हज़ार, तो चार लाख बीस हज़ार रुपये तो आप अलाउड कर ही दोगे, वैसे तो मेरे बनते तो पाँच लाख बीस हज़ार है। मैं बड़ी प-, परेशानी में बन पड़ गया। मैं क्या यार ये तो नथुलाल जी ने तो काम बढ़िया कर दिया, क्योंकि हम लोगों ने तो कह रखा कि हम इंटरेस्ट अलाउ कर देंगे। तो अब ध्यान से सुनना, लॉ मेकर्स के भी दिमाग में नथुलाल जी की बात आ गई और लॉ मेकर्स ने क्या कहा, लॉ मेकर्स ने क्या कहा कि अगर if more than two house property are self occupied, then only two of them, two of them at option of assessee, at the option of assessee will be considered as self-occupied, self-occupied, and all others, and all, and all other house properties will be considered as deemed to be let out. क्या मतलब है इस बात को समझ लीजिए। कहते हैं कि अगर आपके पास दो से ज्यादा प्रॉपर्टी सेल्फ ऑक्यूपाइड है, देन तो आपकी केवल दो प्रॉपर्टी, उनमें से केवल दो प्रॉपर्टी सेल्फ ऑक्यूपाइड मानी जाएंगी आपके ऑप्शन पे। बाकी जितनी भी हैं, बाकी ऑल अदर House Property, मतलब दो से ज्यादा जितनी भी हैं, तीन है तो एक, चार हैं तो बाकी दोनों, पांच है तो बाकी तीनों, will be considered as a deemed to be let out. मान लिया जाएगा कि वो किराए पे चढ़ी हुई हैं, और जैसे ही मान लिया जाएगा कि वो किराए पे चढ़ी हुई हैं तो सारे के सारे बेनिफिट्स आपको किराए वाली प्रॉपर्टी के मिलेंगे। एग्जाम्पल लेते हैं नथुलाल जी से। नथुलाल जी की थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं तीन प्रॉपर्टी है, तीन प्रॉपर्टी है, और ये वाली प्रॉपर्टी थोड़ी देर के लिए आउट कर देते हैं। तो ये तीन प्रॉपर्टी है, ये वाली, और मैं इनकी प्रॉपर्टी की थोड़ी सी डिटेल्स और आपको बड़ा बता देता हूँ। हाउस वन है, हाउस टू है, हाउस थ्री है। तो बेटे जब ये तीन प्रॉपर्टी है तो एक्चुअल रेंट तो आ नहीं रहा होगा क्योंकि तीनों सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है, ठीक है। एक्चुअल रेंट तो किसी का भी नहीं होगा, लेकिन क्वेश्चन में मेरे को म्युनिसिपल वैल्यूएशन दे रखी है, म्युनिसिपल वैल्यूएशन दे रखी है, लेट से इसकी दे रखी है तीन लाख, इसकी दे रखी है पाँच लाख, इसकी दे रखी है साढ़े चार लाख। फेयर रेंट इसका दे रखा है पाँच लाख, इसका दे रखा है सात लाख, इसका दे रखा है छः लाख। स्टैंडर्ड रेंट इसका दे रखा है साढ़े तीन लाख, इसका दे रखा है आठ लाख, इसका दे रखा है पाँच लाख पचहत्तर हज़ार रुपये, ठीक।
इंटरेस्ट जो बताया था, कितना कितना बताया था, यहाँ पे पचास हज़ार, यहाँ पे एक लाख और यहाँ पे तीन लाख। यहाँ पे पचास हज़ार इंटरेस्ट जो दिया हुआ है, चारों कंडीशन सेटिस्फाई कर रहे हैं, ये खुद ही कह रहे थे, ठीक है। एक लाख और इसका कितना दे रखा था, तीन लाख रुपए, ठीक। अब मेरे को क्वेश्चन सिंपली, मतलब एक तरह से अब इनकी तीन House Property है, ये दो सेल्फ ऑक्यूपाइड बनवा सकते हैं और बाकी एक को तो इनको deem to be let out मानना पड़ेगा। अब मेरे सामने बड़ी दुविधा है, ये क्वेश्चन मेरे को तीन बार सॉल्व करना पड़ेगा। कैसे तीन बार सॉल्व करना पड़ेगा? पहले एक बार क्या करूंगा, केस वन बनाऊंगा जिसमें मैं कहूंगा कि हाउस वन सेल्फ ऑक्यूपाइड है, हाउस वन सेल्फ ऑक्यूपाइड है, हाउस टू भी सेल्फ ऑक्यूपाइड है और हाउस थ्री जो है, हाउस थ्री जो है वो deem to be let out है। ये एक केस निकालूंगा, ठीक। उसके बाद एक और केस बनाऊंगा, केस टू, ठीक है। House one, house two, house three, house one self occupied, house two deem to be let out और हाउस थ्री सेल्फ ऑक्यूपाइड। और एक और केस बनाऊंगा, एक और केस बनाऊंगा केस थ्री, जिसमें कहूंगा हाउस वन, मेरे पीछे तो नहीं छुप जाएगा, इसको ऐसा कर लो आपको दिखता रहेगा। House one deem to be let out है, हाउस टू सेल्फ ऑक्यूपाइड है और हाउस थ्री वो भी सेल्फ ऑक्यूपाइड है। तो ये तीन केस बनेंगे, मतलब एक तरह से क्वेश्चन तीन बार सॉल्व करना पड़ेगा। बड़ी दिक्कत वाला काम है, लेकिन इसको और इजी करते हैं। तो बेटे इसको इजी करने का तरीका क्या है कि एक बार तो हम तीनों घर की कैलकुलेशन कर लेते हैं सेल्फ ऑक्यूपाइड मानते हुए, और एक बार तीनों घर की कैलकुलेशन करते हैं deem to be let out मानते हुए, और उसके बाद सिर्फ फिगर्स निकालेंगे और प्लॉट कर देंगे। देखो कैसे करना है इस क्वेश्चन को, इजी तरीके से कैसे अटेम्प्ट करना है। Calculation under the head house property assuming all house properties are self-occupied. House 1, house 2, house 3. अब तीनों की जीएवी निल आएगी, म्युनिसिपल टैक्सेस अलाउड होने नहीं है, एनएवी नील आ गई, इंटरेस्ट की डिडक्शन मिलनी है केवल, और इंटरेस्ट चारों कंडीशन सेटिस्फाई कर रहे हैं मान लेते हैं, तो इंटरेस्ट की जो डिडक्शन मिलनी है वो यहाँ पे पचास हजार रुपये इंटरेस्ट, यहाँ पे एक लाख रुपए इंटरेस्ट और यहाँ पे तीन लाख रुपए इंटरेस्ट, तो मैक्सिमम डिडक्शन दो लाख रुपए की मिल सकती है, चारों कंडीशन सेटिस्फाई भी कर रहे हो। तो income under the head house property self occupied के केस में यहाँ पे पचास हजार नेगेटिव आ गई बेटे, यहाँ पे एक लाख रुपए नेगेटिव आ गई है और यहाँ पे दो लाख रुपए नेगेटिव आ गई है। ये आ गई है अगर प्रॉपर्टीज को हम मानते हैं कि हमारी प्रॉपर्टीज क्या है, सेल्फ ऑक्यूपाइड है, सारी की सारी सेल्फ ऑक्यूपाइड है। नेक्स्ट एक पार्ट और करेंगे, calculation under the head house property assuming all house properties are deemed to be let out. वैसे यहाँ पे एज्यूमिंग वर्ड फिर दोबारा यूज करना नहीं चाहिए था क्योंकि डीम्ड कह के हम लोगों ने एज्यूम कर लिया। ठीक, अब हाउस वन, हाउस टू और हाउस थ्री, जीएवी निकालेंगे, निकालो जीएवी, एमवी और FR whichever is higher, higher. देखो एक्चुअल रेंट नहीं है, एमवी और FR whichever is higher कितना आ गया, पांच लाख आ गया। एफ एच पांच लाख और कंपेयर विद साढ़े तीन लाख विच एवर इज लोअर, तो कितना आएगा, साढ़े तीन लाख। एक्चुअल रेंट है नहीं तो साढ़े तीन लाख रुपए हो गया, थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। नेक्स्ट आगे पांच लाख और सात लाख विच एवर इज हायर, सात लाख, सात लाख और आठ लाख विच एवर इज लोअर लेना है, विच एवर इज लोअर, तो कितना आएगा, सात लाख। नेक्स्ट साढ़े चार लाख और छह लाख विच एवर इज हायर, छह लाख, छह लाख और पांच लाख पिछहत्तर हजार विच एवर इज लोअर, तो पांच लाख पिछहत्तर हजार। ठीक है, माइनस म्युनिसिपल टैक्सेस कुछ दे रखेंगे बेटे, अनरियलाइज रेंट हो ही नहीं सकता, म्युनिसिपल टैक्सेस है नहीं, ध्यान से करना। अब नेट एनुअल वैल्यू।
Three lakh fifty thousand, seven lakh and five lakh seventy five thousand. Minus करेंगे थर्टी परसेंट ऑफ एनएवी और माइनस करेंगे interest. Sir thirty percent of NAV क्यों नहीं माइनस कर देंगे? बेटे एनएवी आ रही है ना इस बार, deem to be let out करके एनएवी मान लिया हम लोगों ने, नोशनल इनकम लेके चल रहे हैं हम पहली बार, ठीक है ना। तो माइनस इंटरेस्ट पचास हजार, यहाँ पे एक लाख था, और बेटे यहाँ पे पूरा तीन लाख रुपए माइनस होगा क्योंकि हम लोगों ने कंसिडर किया है कि प्रॉपर्टी किराए पे चढ़ी हुई है। और जब हम ये मान के चलते हैं कि प्रॉपर्टी किराए पे चढ़ी हुई है, इसका मतलब, इसका मतलब कि अब सारी की सारे वही बेनिफिट मेरे को मिलेंगे, तो इस वजह से सारा का सारा इंटरेस्ट भी अलाउ हो जाएगा। थर्टी परसेंट और माइनस कर लो फटाफट। तो बेटे इस हिसाब से one lakh ninety five thousand की इनकम आई है मेरी अंडर हाउस वन, थ्री नाइन्टी एंड one zero two, अगर ये किराए पे चढ़े रहते हैं। बस अब कुछ नहीं करना, अब यहाँ पे प्लॉटिंग करनी है, जरा ध्यान से देखना। जैसे अगर हाउस वन सेल्फ ऑक्यूपाइड होगा तो पचास हजार की नेगेटिव इनकम होगी, हाउस टू सेल्फ ऑक्यूपाइड होगा तो एक लाख रुपए की नेगेटिव इनकम होगी, और house three deem to be let out होगा तो उस केस में एक लाख दो हजार पांच सौ रुपए की पॉजिटिव इनकम होगी, एक लाख दो हजार पांच सौ रुपए की पॉजिटिव इनकम होगी। और इसी तरीके से अब हाउस वन अगर नेगेटिव, अ, सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो पचास हजार रुपए की negative income, house two let out है, deem to be let out है, तीन लाख नब्बे हजार की पॉजिटिव इनकम, तीन लाख नब्बे हजार रुपए की पॉजिटिव इनकम। और हाउस थ्री अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड है देन इन दैट केस में दो लाख रुपए की नेगेटिव इनकम, ठीक, सॉरी दो लाख रुपए की नेगेटिव इनकम। और इसी तरीके से केस थ्री में अगर हाउस वन मेरा deem to be let out है, हाउस वन मेरा deem to be let out है तो एक लाख पचानवे हज़ार रुपये की पॉजिटिव इनकम, पचानवे यही है ना, हाँ यही है। और house three, house two self occupied माना जाएगा तो एक लाख रुपए की नेगेटिव इनकम, और हाउस थ्री दो लाख रुपए की नेगेटिव इनकम। अब ये तीनों केसेस आ गए, नेट निकालो कितना आ रहा है। तो ये कहाँ से मैंने deem to be let out है हाउस थ्री तो one lakh, one lakh two thousand five hundred, one lakh two thousand five hundred, ठीक है ना। तो यहाँ पे मेरा एक लाख रुपए तो यहाँ पे ख़त्म हो गया, ढाई हज़ार बचा, तो यहाँ पे सैंतालीस हज़ार पाँच सौ की नेगेटिव इनकम आ रही है बेटे। यहाँ पे दो लाख ख़त्म हो गया, एक नब्बे, एक नब्बे में से पचास गए, एक लाख चालीस हज़ार रुपये की पॉजिटिव इनकम आ रही है यहाँ पे। यहाँ पे तीन लाख रुपए रह गए, तीन नेगेटिव आ रहे हैं, तीन लाख रुपए नेगेटिव आ रहे हैं। और यहाँ पे कैलकुलेशन कर लेता हूँ मैं, तीन लाख रुपए माइनस एक लाख पचानवे हज़ार रुपये, तो ये आ रहा है एक लाख पाँच हज़ार रुपये नेगेटिव, ठीक है। तो यहाँ पे सैंतालीस पाँच सौ नेगेटिव, यहाँ पे एक चालीस पॉजिटिव और यहाँ पे एक लाख पाँच हज़ार रुपये नेगेटिव। तो यहाँ पे सबसे अच्छा फ़ायदा मिल रहा है मेरे को, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव इनकम एक लाख पाँच हज़ार रुपये की आ रही है और नेगेटिव इनकम मेरी पॉजिटिव इनकम के साथ सेटअप हो जाएगी। तो नेगेटिव इनकम जितनी ज़्यादा है उतना अच्छा है, तो ये वाला सबसे अच्छा है। मतलब क्या कहूँगा, हेंस नत्थूलाल जी को क्या करना चाहिए कि हाउस वन को deem to be let out मानना चाहिए, हाउस टू और हाउस थ्री को सेल्फ ऑक्यूपाइड, हाउस टू और हाउस थ्री को सेल्फ ऑक्यूपाइड मान लेना चाहिए। समझ में आती है बात, क्लियर है ये बात? अब एक बात और ध्यान से समझें, चलिए इ-, इतना समझ में आ गया, बाकी मैं नेक्स्ट क्लास में क्लियर करूंगा। एक छोटा सा टॉपिक और समझ के इस क्लास को वाइंड अप कर रहा हूं मैं, ठीक है। हम लोगों ने बेटे कंपोजिट रेंट पढ़ा था, मैंने आपको कंपोजिट रेंट बताया था। कंपोजिट रेंट क्या होता है, जहां पर, जहां पर असेट्स प्लस House Property मिल रही हो, और असेट्स सेपरेबल भी हो सकते हैं और इनसेपरेबल भी हो सकते हैं। असेट्स इनसेपरेबल, सेपरेबल की स्पेलिंग देख लेना यार, ठीक, प्लस, uh, House Property, ठीक। ये मैंने दो केसेस आपको बताए थे। तो यहाँ पे ये पीजीबीपी में चला जाता है या आईओएस में चला जाता है, और ये तो House Property है ही है, ये एचपी में चली जाती है। लेकिन जहाँ पे इनसेपरेबल है, यहाँ पे ये पूरा का पूरा रेंट पीजीबीपी में जाता है या आईओएस में जाता है। ये मैं आपको समझा चुका हूँ, कंपोजिट रेंट यही बताया था। लेकिन अब इस श्रृंखला में, इस कड़ी में एक चीज़ और जा रहा हूँ। जब आपको House Property मिल रही है प्लस फैसिलिटीज मिल रही है, एंड अगेन House Property मिल रही है प्लस फैसिलिटीज मिल रही है, और फैसिलिटीज को House Property से अलग करना पॉसिबल ही नहीं है। जैसे सोसाइटी में जो घर होते हैं वहां पे जब सोसाइटी में आप कहते हो कि रेंट, अब मैं कहता हूं कि House Property जिनसे मैं रेंट पे House Property लेने गया, कहने लगे पंद्रह हजार रुपये रेंट है, लेकिन प्लस चार हजार रुपये फैसिलिटीज के, चार हजार रुपये फैसिलिटीज के, मतलब वहां की मेंटेनेंस के लिए जाते हैं, तो टोटल कितना जाएगा, उन्नीस हजार रुपये। तो ये अलग कर पाना पॉसिबल है या नहीं है? सर अलग कर पाना पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन एक बात बताएं, क्या ये चार हजार रुपये का बेनिफिट क्या ओनर को जा रहा है? नहीं, वो तो डायरेक्टली पास ऑन कर देगा। दो तरीके बन सकते हैं भैया, पंद्रह हजार रुपये तो मेरे को दे दे और चार हजार रुपये मेंटेनेंस ऑफिस में दे दे, चार हजार रुपये मेंटेनेंस ऑफिस में दे दे। लेकिन अब इसमें दिक्कत है, मैंने एक बार ऐसे ही किया, मेरा घर था, मेरा घर था, फ्लैट था एक सोसाइटी में, तो मैंने कहा भैया पंद्रह हज़ार रुपये मेरे को देता रहा करो, चार हज़ार रुपये मेंटेनेंस ऑफिस में दे दे दे। तो वो ऐसे ही करने लगा, तो चार हज़ार रुपये मेंटेनेंस ऑफिस में देने लगा। एक साल बाद क्या हुआ, पंद्रह हज़ार रुपये तो वो मेरे को किराए के देता रहा, मैं खुश, मेरे पास आ रहे थे। मेंटेनेंस ऑफिस से फ़ोन आया, सर आपके ना तीन महीने से मेंटेनेंस के पैसे नहीं है जमा हुए।
और इतने में मेरा किराएदार छोड़ के जा चुका था। मैं तो फंस गया क्योंकि अब वो मेंटेनेंस के पैसे मैंने देने शुरू, मैं, मेरे को देने पड़ेंगे। अब अगले महीने बार जब किराएदार आया, सर घर रेंट पे दे दो, तो मैंने कहा भैया घर का किराया उन्नीस हज़ार रुपये। कहने लगा सर उन्नीस हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार रुपये रेंट है, चार हज़ार रुपये मेंटेनेंस है, आप उन्नीस हज़ार रुपये क्यों मांग रहे हो? मैं क्या पूरे उन्नीस हज़ार तू मेरे को दे और मैं मेंटेनेंस ऑफिस में जमा कराऊंगा, तेरे भरोसे नहीं बैठूंगा इस बार। तो वो मेरे को पूरा उन्नीस हज़ार रुपये दे रहा है, लेकिन क्या पूरे उन्नीस हज़ार रुपये मेरा रेंट है? नहीं। उन्नीस हज़ार रुपये में से जो चार हज़ार रुपये एज इट इज मैंने फैसिलिटी के लिए दे दिए मेंटेनेंस ऑफिस में, वो मेरा रेंट नहीं है। तो मेरे हाथ में केवल और केवल उन्नीस पंद्रह हज़ार रुपये जो मेरे हाथ में आए हैं वो मेरा रेंट माना जाएगा। ठीक है, देखो इस चार्ट को पढ़ो एक बार। Composite rent. Composite rent means where the rent is paid not only for the building but also for other things that can be for other facilities, uh, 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 that can be for the assets or facilities. This can be explained as under where rent is for building and other asset which are separable. तो House Property का जो रेंट है, रेंट फ्रॉम बिल्डिंग वो House Property में जाएगा, rent for asset PGBP IOS में जाएगा। Where rent is charged for building and other asset which are not separable, बेटे which is not separable, तो वो कंपोजिट रेंट कहलाता है, वो पीजीबीपी या आईओएस में जाएगा। Where rent is charged for building and for facilities to provide to tenants, to be provided to tenants, then in that case actual rent की कैलकुलेशन कैसे करेंगे? जितना रेंट चार्ज हो रहा है minus the amount of facilities. जो मैंने आपको एग्जांपल दिया था, मैं उन्नीस हज़ार रुपये पूरे ले रहा हूँ, लेकिन चार हज़ार रुपये तो फैसिलिटीज़ के जा रहे हैं, तो मेरे हाथ में रेंट कितना माना जाएगा? पंद्रह हज़ार रुपये केवल। क्लियर? फैसिलिटीज़ का मतलब भी जरा ध्यान से देखो, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कहता है facilities are the charges for the basic amenities for the enjoyment of the possession of the property like society charges, lift maintenance, gas, water, gardener, watchman etcetera etcetera के पैसे। ठीक है ना। ये मैंने ये दो फिगर जो है ना, ये इसके नीचे लगाई हुई है, ध्यान से, ये इसके नीचे है और ये इसके नीचे है। ठीक है ना। जहाँ पे घर मिल रहा है असेट्स के साथ, और असेट देखो सोफा ले जाना अलग पॉसिबल है, ठीक है ना, ये डाइनिंग टेबल अलग से मिली हुई है, तो इनको ले जाना पॉसिबल है। लेकिन ये मैंने सिनेमा हॉल वाला आपको एग्जांपल दिया था, ठीक है, तो ये सिनेमा हॉल में चेयर अलग-अलग करना पॉसिबल नहीं है, तो ये इनसेपरेबल हो गया। ठीक है, और यहाँ पे भी मैंने आपको सोसाइटी का एग्जाम्पल दे दिया कि सोसाइटी है और उन्नीस हज़ार रुपये का रेंट आ रहा है और माइनस चार हज़ार रुपये फैसिलिटीज ऑफिस में, मेंटेनेंस ऑफिस में जा रहे हैं, तो केवल पंद्रह हज़ार रुपये मेरे को टैक्सेबल होगा। तो आज की क्लास यहीं समाप्त कर रहा हूँ। नेक्स्ट क्लास में इसके और कॉम्पोजिट रेंट, वो, वो self occupied more than two house property वाले के क्वेश्चन कराऊंगा। Thank you.